दूसरे दिन पापा घर आ गए। उनके आते ही मम्मी ने माईके जाने का मन बना लिया। वह मुझे भी अपने साथ ले जाएगी। यह सोचकर मैं मन ही मन खुश हो रही थी। लेकिन वह मुझे अपने साथ नहीं ले गई। मम्मी पापा से यह बोलकर अकेली ही चली गई कि म माईके जा रही हूँ। मा की तबियत खराब है। मैं दो दिन के बाद खुद ही आ जाऊंगी। पापा यह सुनकर बहुत ही खुश होए। उनका रिष्टा भी अजीब था। मम्मी घर पर होती तो पापा बाहर होते और पापा घर पर होते तो मम्मी बाहर होती। मुझ प कि आदी हो गई थी, फेस्टिवल लोग के लिए खूपसूरत मानती का, आदी क्या हो गई थी, अपने आपको समझा लिया था, हाँ, इतना तो जरूर था कि मेरी नजरों में पापा की छवी मम्मी की छवी से कुछ अच्छी थी, अच्छी क्या, पापा के बारे में मैं कुछ जानती ही नहीं थी, पति-पत्नी के बीच की बढ़ती दूरियां बच्चों के लिए कितनी खतरनाक होती, हैं, इसका एहसास मुझे अब हो रहा था, मैं एकदम ही अकेली पड़ गई थी, आज मैं दोकहर में ही स्कूल से घर लोट आई, दर्वाजा खुला हुआ ही था, हा आज माई के सुबह ही चली गई, यहां पापा के बेडरूम में कौन औरत है, मैं यह सोचती हुई बेडरूम की ओर बढ़ गई, खिरकी का दर्वाजा बंद था, दर्वाजे में कुंडी लगी हुई थी, मम्मी पापा का बेडरूम एक ही था, मुझे ज्यादा सोचना नही पड़ा की अंदर का नजारा कैसे देखू, दर्वाजे के उस छोटे से छेट से होकर एक आख बंद कर दूसरी आख से मैं अंदर, जाकने लगी, पापा एकदम निर्वस्त्र थे, और वह महिला, जिसे मैं कुछ-कुछ पहचानती थी, नाइटी गाउन में थी, वह पापा के साथ एक-दो बार घर पर आचुकी थी, मैंने दिमाग पर जोर दिया तो उसका नाम भी याद हो आया, उसका नाम रवीना था, रवीना यही कोई बाइस्टेस की छरहरी देह वाली खूपसूरत महिला थी, वह मम्मी से अधिक सुन्दर भी नहीं थी, तो कुरूब भी न नहीं थी, मैं हैरान थी, जिस पापा को मम्मी पसंद नहीं करती है, उस पापा को डोट, एक उससे कम उम्मरवाली युवती पसंद करती है, यह ईश्वर की कैसी लीला है, इतने में ही रवीना ने नाइटी गाउन उतार कर एक तरफ रख दिया, मेरे तो पैरों तले से जम में दिखने वाली रवीना कितनी चालू है, मेरी मा भी तो रवीना की तरह ही सौमे और सीधी सादी, लगती है लेकिन इस मामले में कितनी शातिर है, मैं तो एक शातिर और बच्चलन स्त्रीपुरुष की संतान हूँ, मेरा भविश्य कैसा होगा, कभी रवीना ने पापा की दाई जांग पर कसकर चिकोटी काट दी, लेकिन वह जरासा भी गुस्सा नहीं हुए बलकि उसे और प्यार से अपनी गोद में बिठा लिया, मुझे आज भी याद था, एक बार मैंने पापा को बुदगुदी कर दी थी तो उन्होंने मेरे गाल पर एक थपपड धर दिया मैं अगले पल ही बुदबुदा पड़ी क्या व्यक्ति ऐसे नाजुक खणों में इतना, सम्वेदन शून्य और सुन्नसा पढ़ जाता है कि दान्तों और नाखुनों के वार को भी महसूस नहीं कर पाता है, यही से मेरे मन के किसी कोने में सैक्स को भोगने की इच्छा ने क रवीना को घुरते हुए कहा तुम सचमुछी मुझे बहुत ही आनन देती हो, मेरी, पत्नी तो मुझे पसंद ही नहीं करती है, वह कहती है कि तुम तीन-तीन दिन तक दाढ़ी ही नहीं बनाते हो, तुझसे बात कौन करेगा, तुम्हारी दाढ़ी कांटों की तरह मेरे गाल करती हो, पापा के यह कहते ही, रवीना हंसने लगी दार्लिंग, तुम्हारी पत्नी औरत है या कोई मोम की गुडिया, भला पुरुष की दाढ़ी की चुभन भी कहीं स्त्री को पीडा पहुचाती है, स्त्री को पीडा तो तब पहुचती है, जब पुरुष बीच में ही सा पुर जाता है, क्या तुम्हें नहीं पता सैक्स में नोचकरोच का कितना महत्व है, दाढ़ी नोचकरोच का ही तो काम करती है, ईश्वर ने कुछ सोच समझ कर ही पुरुष को दाढ़ी दी है, सच तो यहा है कि मैं तुम्हें तुम्हारी दाढ़ी से ही पसंद करती हूँ, यहां कहते खते रवीना ने पापा को बाहों में समेट लिया और अपने चिकने और मुलायं गाल उनके दाड़ीदार गाल पर रखकर रगडने लगी यहां मेरे लिए एक नया ही अनुभव था मैं आश्चर्यच्कित होकर सोच रही थी यहां तो कोई भी किसी से प्यार नहीं कर थे रहां यहां तो केवल सहवास की ही प्रधानता है रवीना पापा को इसलिए पसंद करती है क्योंकि उसे पुरुष की दाड़ी की चुभन अच्छी लगती है और मम्मी वेदानत अंकल पर इसलिए मुग्ध है क्योंकि वह सहवास कला में निपुढ है और साथ ही चिकने गालों वाले है ये दोनों स्त्रियां ही है लेकिन इनकी पसंद अलग-अलग है शायद यही वज़ा है कि स्त्रिपुरुष अपने जीवन साथी को छोड़ कर कहीं बहग जाते हैं बहग क्या जाते हैं? अपने मन पसंद किसी सुयोग्य साथी की तलाश कर लेते हैं मैं भी तो एक स्त्री ही हूँ क्या मेरी पसंद अपने विचारों के अनकूल पुरुष की नहीं है? क्या अपनी पसंद की चीज़ को ढूंडना या पाना गलत है? नहीं पापा, मम्मी, वेदान्थ, अंकल, रवीना आदी सब बहके या भटके नहीं है इन्होंने तो अपनी अपनी पसंद को हासिल किया है इसी मध्यांतर मैंने देखा पापा रवीना की देह पर जुकते जा रही है और उनके होंठ रवीना के होठोन को चूमने के लिए मचल रही है मैंने अगले पल ही अपनी दोनों हथेलियों से आखे ढख ली और मन ही मन सोचने भी लगिया कैसी आग है जो स्त्री को पुरुशदर पुरुश और पुरुश को स्त्रीदर स्त्री भटकने पर मजबूर कर देती है पुरुश की बाहों का पहला पहला स्पर्ष कैसा होता होगा पुरुष के संसर्ग में कभी नहीं आने वाली एक्स्त्ριपुरुष की बाहों के सपर्श मात्र से ही कितनी रोमाचित हो उठती होगी मैं यह जानने की कोशच करते करते पसीने से तर्बतर हो गई मैंने देखा मेरे हाथ के पसीने से फाइल भीग गई है और मेरे स्तनों से फूट आये पसीने ने मेरे बन्यान को भिगो दिया है मेरे हाथ अनायास ही मेरी जांगू पर चले गए मेरी चड़ी भी पसीने से भीग गई थी मुझे लगा मेरे भीतर भी कुछ-कुछ हो रहा है मैं वहां से सीधे अपने कमरे में चली आई मुझे अच्छे बुरे का ज्यान हो गया था मेरे होठोन से अनायास ही बोल फट पड़े अपस्थिती मेरे सामने बिलकुल ही स्पष्ठ है न तो मम्मी दोशी है और नहीं पापा दोशी है चरित्रहीन कोई नहीं है एक दूसरे के प्रती अरूची, नापसंदगी और परिस्थिती जन्य लाचारी नहीं दूसरे से संबंध बनाने के लिए मजबूर किया है जो लोग इन बातों को नहीं समझते, वे ही ऐसे संबंधों को गलत मानते हैं मैं मम्मी को भी जानती हूँ और पापा को भी जानती हूँ मुझे अच्छी तरह से याद है, मम्मी पहले ऐसी नहीं थी देह बेचना उसका धंदा नहीं है वेदान्त अंकल से वह पैसे नहीं एंटती है, उसे तो यौनानन्द का सुख चाहिए जो पापा नहीं दे सकते क्योंकि पापा तो रवीना पर मुग्ध है जब प्रकृती के सारे कार्य समय से होते हैं तो फिर मनुष्य किसी का इंतजार कब तक करेगा मम्मी जवान है, उसे इंद्रिय सुख चाहिए ही चाहिए किसी कोडोत, बच्चलन या चरित्रहीन कहना जितना आसान है, उसको समझना उतना ही कठिन है एक पुरुष की बाहों से दूसरे पुरुष की बाहों में जाने का सफर कितना दुशकर होता है भले ही सहवास के सुखों में व्रिद्धी हो जाती हो पर क्या शुरू-शुरू में दूसरे पुरुष तक पहुचने में तकलीफ नहीं होती होगी कितना अपमानित होना पड़ता होगा मम्मी पापा को नजरन्दाज शुरू से ही करती आ रही है आखिर कब तक वहां अपने प्रती उसकी उदासीनता को ओड़े रहे कभी ना कभी तो किसी ना किसी से तो उन्हें जुड़ना ही था मैं रवीना की शुक्रगुजार हूँ कि उसने पापा को समझा है और मैं वेदान्त अंकल की भी शुक्रगुजार हूँ जिसने मम्मी की पीडा को और बढ़ने नहीं दिया है। अगर पापा के जीवन में रवीना नहीं आई होती और मम्मी के जीवन में विदान्त अंकल नहीं आई होते तो क्या ये दोनों दिमागी रूप से पागल नहीं हो गए होते। इन अवैत संबंधों ने ही तो उन्हें यौनरोगी होने से बचाया है। इतने में ही मेरे विचारों की श्रिंखला तूट गई। पापा दर्वाजे में खड़े थे और रवीना उनके पीछे खड़ी थी। मेरे बोलने से पहले ही दोनों मेरे नज़्दीक आकर बैठ मैंने देखा डोनों के ही चेहरों पर गजप की ताजगी और आत्मसंतुष्टी थी। मेरे मन में पापा के प्रती कोई मैल भाव नहीं था। मैं रवीना को भी एक बच्चलन उरत नहीं मानती थी। मम्मी के लिए भी मेरे मन में कोई बैर भाव नहीं था। परिस्थितिय इसा कभी मेरे साथ भी हो सकता था या किसी दूसरे के साथ भी मेरी तरह विचारधारा शुरू-शुरू में इन लोगों की भी होगी जब परिस्थितियां इनके प्रतिकूल होती गई तो इनके विचारों में भी बदलाव आता चला गया मेरे भीतर एक गजब का आत्ममंखन चल ही रहा था कि पापा ने मुझे तोग दिया काजोल बेटी क्या सोच रही हो तुम्हारी पढ़ाई कैसी चल रही है ठीक चल रही है पापा मैंने यह कहते हुए पापा की ओर देखा तो वहां मुझसे आखें मिला ना सके मैं बोली पापा मैं तो तुम्हारी बेटी हूँ तुम मम्मी के लिए या दुन्या के लिए जैसे भी हो लेकिन मेरे लिए तो सिर्फ मेरे पापा ही हो और मम्मी भी तुम्हारे लिए कैसी भी क्यों न हो पर मेरे लिए तो मेरी मम्मी है मैं जानता हूँ बेटी यह कहते-खते पापा ने मुझे अपने गले से लगा लिया मैंने महसूस किया पापा कुछ-कुछ यह जान गए थे कि मुझे मालूम हो गया है रवीना से उनके क्या संबंध है इतने में ही रवीना ने अपने पर्स से ताफियों के दो-तीन पैकेट मेरे आगे रख दिये तुम्हें ये ताफियां पसंद है, न? मैं तुम्हारे लिए ही लाई हूँ, रवीना यह कहकर हंसने लगी मैं सोच रही थी अब मैं इस प्यार और लगाव को क्या कहूँ? कैसे यह कह दूं कि रवीना बच्चलन है या विलान अंकल चरिद रहीन है? मुझे एक साथ इतने सारे लोग प्यार करने वाले मिले हैं मेरे लिए तो सभी अच्छे हैं बुरे तो तब होते जब वे एक दूसरे को बलात मेल करते या ठकते लूटते वे तो जिन्दगी को जी रहे हैं वह भी बड़े ही सलीके से मम्मी पापा के साथ रह भी रही है और अपने तरीके से जी भी रही है पापा भी मम्मी के साथ रह रही है और अपना जीवन भी जी रही है घाटे में कोई है तो वहां मैं हूँ मुझे मम्मी पापा की दोहरी जिन्दगी के साथ आए दिन समझोता करना पड़ता है मुझे डर है कहीं मैं भी दोहरी जिन्दगी जीने की आदी न बन जाऊं इतने सारे लोगों का प्यार किसी दिन मेरे लिए धीमा जहर भी बन सकता है मैं अभी और सोचती इतने में पापा बोल पड़े बेटी तुम अपनी पढ़ाई करो मैं रवीना को बस स्टैंड तक छोड़ कर आता हूँ यस पापा मैं यह कहकर एक किताब रैक से खीच कर पलटने लगी अगर कहानी अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले